साथियों, भारत में एक परंपरा जैसी रही है कि आधुनिक टेक्नोलॉजी पहले शहरों में पहुंचती है और फिर वो गांव तक जाती है। लेकिन आज देश ने इस परंपरा को बदलने का काम किया है। जब मैं गुजरात का मुख्यमंत्री था तब वहां भी जमीन की जानकारी ऑनलाइन करने की शुरुआत की गई थी। सरकार तकनीक के जरिए गांव तक चलकर जाए, इसके लिए ई ग्राम सेवा शुरू की गई थी। लोगों की समस्याओं के समाधान के लिए गुजरात के स्वागत नाम से पहल भी की थी, जो आज भी एक उदाहरण है। वो भी उसी मंत्र पर चलते हुए आज देश ये सुनिश्चित कर रहा है कि SVAMITVA योजना और Drone टेक्नोलॉजी की ताकत से पहले भारत के गांवों को समृद्ध किया जाए। Drone टेक्नोलॉजी कम से कम समय में मुश्किल से मुश्किल काम सटीक तरीके से कर सकती है। Drone वहां भी आसानी से आ जा सकता है जहां इंसान नहीं जा सकता। घर की मैपिंग के अलावा पूरे देश के जमीन से जुड़े रिकॉर्ड्स, सर्वे, डिमार्केशन जैसी प्रक्रियाओं को अधिक प्रभावी और पारदर्शी बनाने में Drone बहुत काम आने वाला है। मैपिंग से लेकर डिजास्टर मैनेजमेंट, खेती के काम और सर्विस डिलीवरी में Drone का उपयोग अब व्यापक होगा। आपने देखा होगा टीवी पे, अखबार में, दो दिन पहले ही मणिपुर में Drone से ऐसे क्षेत्रों तक कोरोना के टीके तेजी से पहुंचाए गए जहां इंसानों को पहुंचने में बहुत देर लगती है। ऐसे ही अभी गुजरात में Drone का उपयोग खेत में यूरिया के छिड़काव के लिए किया गया है। भाइयों और बहनों, Drone टेक्नोलॉजी से किसानों को, मरीजों को, दूर दराज के क्षेत्रों को ज्यादा से ज्यादा लाभ मिले, इसके लिए हाल ही में अनेक नीतिगत निर्णय लिए गए हैं। आधुनिक Drone बड़ी संख्या में भारत में ही बने, इसमें भी भारत आत्मनिर्भर हो, इसके लिए पीएलआई स्कीम भी घोषित की गई है। आज मैं इस अवसर देश के परिश्रमी वैज्ञानिकों, इंजीनियरों, सॉफ्टवेयर डेवलपर्स और स्टार्टअप से जुड़े युवाओं को कहूंगा कि भारत में कम कीमत वाले अच्छी क्वालिटी के ड्रोन्स के निर्माण के लिए आगे आएं। ये ड्रोन्स भारत के भाग्य को आसमान की नई ऊंचाई पर ले जाने का सामर्थ्य रखते हैं। सरकार ने भी तय किया है कि भारतीय कंपनियों से Drone और इससे जुड़ी सेवाएं खरीदी जाएगी। इससे बड़ी संख्या में देश विदेश की कंपनियों को भारत में Drone निर्माण को प्रोत्साहन मिलेगा, जिससे नए रोजगार भी बनेंगे।